हर परिवार एक घर में आपका स्वागत है आज हम लाए हैं एक खास चैचा पल्यूशन यानि प्रोदूशन को काबू में रखने के लिए NCR में कई बार कंस्ट्रक्शन अक्टिविटीज पर एक ब्लैंकेट बैन यानि रोक लगाई जाती है यह माना जाता है कि जो कंस्ट्रक्शन की गतिविदी है धूल मिट्टी उससे उड़ती है और पार्टिकलिट मैटर 2.5 पीमाई जो कहते हैं उस पर असर पड़ता है लेकिन सभी प्रोजेक्स पर रोक लगाना सिर्फ बिल्डर्स के लिए ही नुकसान दायक नहीं होता है इसमें ग्राहक और हम बायस का भी नुकसान है कंस्ट्रक्शन रुक चाने से घर भी समय पर नहीं मिलते है इसका क्या समाधान हो सकता है पुल्यूशन भी जानलेवा है और घर समय पर मिले ये भी सरूरी है आईए जानते हैं हमारे एक्सपर्ट से हमारे साथ है ललित कुमार अगरवाल NCR की प्रसिद रियल इस्टेट कंपनी सिगनिचर ग्लोबल के वाइस चेर्मेन है और इन्वेस्टो एक्सपर्स के मैनेजिंग डिरेक्टर विशाल रहे जा लली जी कंस्ट्रक्शन बैन इसी साल नहीं हुआ है ये हर साल होता है अक्टोबर से जैनवरी के बीच में और दो से तीन महीने बिल्डिंग्स नहीं बन पाती है तो जाहिर है प्रोजिक्स कंप्रीशन पर फरक पड़ता ही है जी फरक पड़ता है और रियल इस्टेट एक ऐस सेग्मेंट है ऑटो मोबील इंडिस्ट्री के बाद की सबसे बड़ा रोजगार को रोग देते हैं तो इससे पूरा एको सिस्टम e affected होता है हर साल कस्रेक्षिंस बेरण की वज़े से लगबग दो महिने तक कस्रेक्षं एक्टिविटि एफेक्टिड होती है जहां इससे एक टर्चेक्षिंस दिले की सिचेशन बढ़ जाती है वहीं कस्रेक्षिंस वर्कर्स को गोब्लाइस करना भी काफी उस्किल होता है क्योंकि एक बार कशक्षान रुखने पर लेबर या तो होमटाउं चले जाते हैं या फिर अधर देन एक्टिविटीज में डाइबर्ट हो जाते हैं हमें अलगलग एप्रोच सतर कुरुख अफनाने की जरूता है हमें सेल्फ रेगुलेशन की जरूता है और एक्जांपल सिनेचर ग्लोबल ने भी हाल में ही यूएस एईडी के सी एबीच क्लीन एयर बैटर हेल्फ कारकेम के लिए अमरीका की एक एंजियो सी एईडवलू कांस करेंगे हर्याना पॉलिशन बोड ने हर्याना पॉलिशन चंट्रोंड ने हाल में ही एक स्कोरिण प्रणाली जारी की है जिसमें 29 परामिटर है स्कोरिंग सिस्टम के अनुसार क्लासिफाइट किये जाएगा 25 और 55 के बीच में जो स्कोर होगा उसको बैड माना जाएगा होगत है जाएगागा तो इस समय कंस्रक्शन स्टेटिस ट्रेघ्टिस क्या है अगर आपके साइज पर आप खुदि मैनेज कर रहे हैं पल्यूशन नहीं हो रहा है तो क्या विशाल लेकिन ये तो सिग्निचर ग्लोबल है इन्होंने खुद ही ये जो हर्याना सरकार ने जो प्रोटकॉल ब्मइस करने के लिए वह तो हैठ उसे जादा ही कर रहे हैं लेकिन हाल ही में हरयाना सरकार súkkår ने कभीदा स को फ्रजाइन भी किया है प्रोकॉल नहीं फालो करने के लिए तो आपको क्या लग coronavirus ये अकितना तो मैं पॉलिशन बोर्ट केस इनिशेटिव को समर्तन करते हैं, obviously they are thinking about the citizens of the country, but इसकी other side story समझना बहुत जरूरी है, आज किसी एक selected developer की वज़े से, किसी एक selected developer की गलती की वज़े से, पूरी इंडस्ट्री सफर ना करें, यह construction बंद होना फूरे एको सिस्टम को एफेक्ट करता है, और पूरा कस्टमर की जो पॉजेशन की टाइम लाइन से वो डिले होती है, पॉजेशन टाइम लाइन से वो बढ़न आता है, वो एक समय पे रेंटल भी पे कर रहा होता है, तो मुझे ऐसे लगता है, थोड़ी सी स्ट्रिकनेस बढ़ाने की जुरू होता है, और उन सेलेक्टेड डवलपर्स के साथ जो इस प्रोटॉकॉल पो फॉलो नहीं करते हैं, एक नया रूल लागू कर देना, एक नया कम्प्लाइंस अट करना, मुझे लगता है, थोड़ा डिफिकल्ड है, ये इंडस्ट्री के अंदर अरड़ी बहुत सारे कम्प्लाइंसे हैं, हम लोग पिछले कही वर्ष से सिंगल विंडो क्लेरिंस की बाते कर रहे हैं, एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री है, जो एकनॉमी को बहुत सपोर्ट करती है, बर तब भी आज एक डवलापर को मल्टीपल अथॉरिटीज के पास जाना पड़ता है अप्रूवल्स के लिए, और एक और नया कंप्लाइंस हैड होना मुझे लगता है थोड़ा सा गलत रहेगा, इससे बहतर अगर हम कुछ और चीजों पर काम करें, जैसे कि आपको पता हर साल हर्याना के अंदर किसानों की तरफ से पराली जलाई जाती है, उस पे भी सरकार काफी रोक लगा रही है, ऐसी और बहुत सारी गतिविदिया है जो हो रही है, जिसको मुझे लगता है रोक लगाई जाए, तो हम इस एर पॉल्यूशन को बेटर कर पाएंगे, और आपका कहना सही है कि होम बायर ही नहीं, मतलब चेन में बहुत लोगों को फरक पड़ता है, क्योंकि बहुत सारे लोग इंप्लॉइड हैं, और ये कंस्रक्शन लेबर, कॉन्ट्राक्शन लेबर होता है, तो जब वो काम करता है, तब ही उसको पैसा मिलता है, नहीं तो तो मतलब सिर्फ कंस्रक्शन पे ही बैन कियो, लेकिन प्लूइशन भी बहुत ही एक बड़ा मुद्दा हो गया है, NCR के लिए, लाले ची, फाइनली मैं आपसे यहीं पूछना चाहूंगी, कि किस तरह इंडिस्ट्री में एक कंप्लाइंस बढ़ाई जाए, क्योंकि जैसे अगर एक दो छोटे भी बिल्डर्स हैं, बड़ा बिल्डर भी ना हो, वो भी अगर नहीं फॉलो करते हैं, उन पे फाइन के अलावा लिटरली पूरा सेक्टर में काम बंद हो जाता है, तो कोई इंडिस्ट्री बॉड़ी है, जैसे नरेट को है, क्रिडाई है, क्या वो इस जिम्मितार डेवलपर के रूप में हमारा जो उदेश है, प्रयावर अनोर इसकी नेच्टरल एसेक्स को बचाना, इसके लिए एफेक्टिव पोलिशन कंडोल मेजर्स का बालन करते हैं, और पोलिशन की समझ्चा कम परने के लिए सस्टेनेबल प्रैक्टिस को अपनाते है हमारे लिए कर्श्रक्शन साइट्स पे पोलिशन लेवल्स को मोनिटर करना और पर्टिकुलेट मैटर को के भड़ते सतर पर रुपना हमारी हाई प्रैक्टिव होता है, सिगनेच्टर ग्लोबल 3R के मतल पर काम करता है, रिडियूस, रिसाइक्ल और रियूस यानि निर्मा करमचेरियों को विशस प्रिस्टिक्शन देते हैं, जिससे क्रिस्ट्रक्शन अक्टिविटीज को कम से कम पॉलिशन हो, आज विस्ट में जो ग्लोबल वार्पिंग की समश्या है, उसे ध्यान पे रखते हुए, एज रिस्पॉंसिबर्ट, रिल इस्टेट डवलपर, हम ग जान उन प्रोजेक्स की तरफ करते हैं, उन बिल्डर्स की तरफ जो रिस्पॉंसिबली इस प्लूशन मैटर को लेते हैं, जी बहुत बिल्कुछी कह रहे है, आज का कस्टमर सब कुछ जानना चाहता है, जो डवलपर प्रोजेक्शन डिलिवर कर रहा है, क्या वो सारे सेफ होंगी कि 2023 में रेलिसेट सेक्टर को जादा ब्रेक्स ना लगे, चलता रहे, अभी गाड़ी पकड़ी है, स्पीड पकड़ी है गाड़ी ने, तो ये स्पीड ना रुके, हर परिवार एक घर में आज इतना ही, अगले हफते फिर मिलते हैं एक खास मुद्धे पर चर्चा के साथ.